जो शैली थी जो इस इंड़ेश्टी की शैली थी उस शैली को पास्चात में वो चल नहीं पा रहे थी उसका जीवन का जो एक इच्छा थी जो एक एम था उसमें कुछ निश्चित तरपर गड़ी थी लेकिन कई पीत पत्र करता और छुट भईया तरीके के पत्रकारों ने यह आरोप लगाया कि रूबी सिंग के पवन सिंग से संबन थे और पवन सिंग के कारण रूबी सिंग ने आत्मत्या किया यह मेरा विक्वेस्ट है कि आप बेवजा उस अभिनेत्तरी का नाम किसी भी विवाद में नाग गसीते हैं यह सबसे बड़ा विश्य है जिसको लेकर आज मैं यहां आया था इसके बाद आप जो पूछना चाहें मैं उसके लिए आज हूँ जैजी आप आप इतने कॉंफिडेंस से कैसे कैसे हैं आरोप दराएगे तो क्या आपके पास कोई जुबूत है यह आप कुछ ऐसा जानते हैं कि रूबी सिंग के सुसाइड में पाउन सिंग कोई इनवर्में नहीं था आप कैसे कैसे हैं मैं इसलिए यह दावा कर सकता हूं कि इंडेश्टी में रूबी सिंग मुझे भाई का दर्जा देती थी और मेरी सगी बैन से बढ़करती हो मैंने अंतिम समय में साथ से आठ फिल में उनके साथ ऐजे विलन किया जब भी रंग दे प्यार के रंग में हम कर रहे थे पनिवेल सुर्वे भारहाउस में उस रात को पुरी चूटिंग चले थी और रो रो के सब बता रही थी कि या मेरा ये चल रहा है वह चल रहा है समय थोड़ा सा है इंडस्टी वाले और बोचपुरी में उतना पैसा है ने एरो को चोड़के क्योंकि एरो सिंगर होता है तो मुंबई शहर में रुकना चनला और चार लोगों को लेके चनला और मैं दावा इसलिए में कर रहा हूँ कि गोरे गाव पुली स्टेशन में आप लोग जाकर उसकी FIR उसका ADR जो है चेक कर लिए उसमें ऐसा किसी तरह का मामला दर्ज नहीं है इंडस्टी में कोई एक आदमी अगर आके ये बोल दे कि रूबी सिंग इतना परसन भी गलत थी तो मैं इंडस्टी चोड़ने को तयार हो ये मेरा दावा है सवाल रूबी सिंग के गलत या सही होने का नहीं है सवाल पौण सिंग के गलत और सही होने का है जिस तरह से आप कह रहे हैं कि रूबी सिंग के सुसाइड में कौन सिंग का कोई हाथ नहीं था या आप कह रहे हैं तो अक्षरा सिंग क्यूं इस तरह के आरोप लगाएंगी आफिर जो जिसकी मौत कई साल पहले हो चुकी है उसके नाम को क्यूं रसीटा जाएगा मेरी अच्छरा जिसे बात हुई है तीन दिन पहले आप फिर जाकर बात कर सकते हैं मेरी जो बात उन्होंने एक ही शब्द का है कि मैंने रूबी सिंग का नाम बिल्कुल नहीं लिए है मैंने पट्टना के पत्रकारते अनूप नारहन सिंग उनसे बात की उन्होंने कहा कि व छो पंदाल उससे मेरे बात वही है लेकिन किसी पत्रकार के बास इस बात का सबूत है कि रुपी सिंग का नाम लिया कि मेरा पुल मिला के बोलने का मतलब है आग जो इस दुनिया में नहीं है जिसकी आत्मा दुखी है उसका नाम लेके उसका अगला जीवन क्यों खराब करें हैं मुझे बता एक इंडस्टी में आदमी बता दो जो बता दे रूबी सिंग के लिए कि मैंने ऐसा किया अगर उस दौर में चलती आप लोग भी जानते हैं इंडस्टी में कई हिरो हिरोईन है जो अपना बहुत बड़ा तमगा लेके इस्तार का चलते हैं लेकिन जिनके पास साल के दौर को नहीं अपनाया इसलिए उसने आत्मत्या किया इसलिए यह बाता सामने आई पावन सिंग रख्षरा के विवाद में अगर रूबी जी का नाम नहीं आता तो शायद मैं सामने नहीं आता लेकिन मुझे पता है कि मैं उसका अगर भाई होने का फड़ ज़्यादा क क्योंकि अगर आज लोग कह रहें कि पावन सिंग जेल जाएंगे किसी ने मालवनी पूली स्टेशन जाकर यह जानने की कोशिच की कि मामला क्या दर्ज है उसमें कितने साल की सजा है उसका इमेल आईडी किसका था फेस्बुक साइड किसका था यह सब किसी पत्रकार में जा करता का कोई फड़ जाए कि नहीं है आज एक दिवंगत आत्मा को दुख देना कल बना कीजिए अगर वहां पर मेरी सखी बहन होती या आप में से किसी की बहन होती क्या करती है आप लोगों को इस बात का दुख नहीं है कि यह आपस की जो लड़ाई है के मेरे के सामने आग का ठाटा ओ मैं बयान कर रहा हूं कि ऐसी बच्ची जिसका कोई लेना देना नहीं एंग है मुझे लगता है जिनके वह पावन सिंग से चार पाच फिल्मों में मैं सेट पर रहा हूं छ आप में और पूरे सेट पर पावन सिंग से आगर बाठ भी करती होगी बेचारी को मु जो कहा खा उसने सटल किया होगा इसले मुझे दुकर इसले मैं आप लोगों के सामने आ रहाँ आपने जब यह बात मुची कि रूपी सिंग सिंग नाम नहीं लिए इसले उस विश्य से कोई ले ना देना नहीं था और जहां तक रही पावन सिंग और अक्षरा जी की बार उनका जो विवाद चल रहा है अक्षरा जी जो आरोप लगा रही है निश्चित कहीं न कहीं आगे में धुआ होगा कोई आपसी संबंद रहे होंगे निश्चित होंगे अब यह तो पावन सिंग जब सामने आएंगे पूलिस की जा है कि आग और धुए वारा केल बाकी है कि निश्चित और बरबाकी है क्योंकि अगर मैं अपनी पतिनी के साथ 20 साल रहता हूं और इस्टेबाद कोड में जाके 498 का केस करता हूं तो आग और धुआ का कुछ तो मसला होगा पावन सिंग की बात करें आप पावन सिंग से कहा आपने और भी किसी से बात करने की कोशिश की उनके लॉयर से या किसी से जो उनका पक्ष रखें जो कौन सिंग के बारे में बात कर सकें नहीं मेरी लॉयर से यह अभी कोई बात नहीं हुई है और उनके अभी किसी से बात नहीं हुई है लेकिन यह जो विवाद है विवाद की जो सुरुवात है विवाद का मैंने पहले भी आप से कहा कि अगर इसमें रूपी सिंग का नाम नहीं आता तो शायद मैं सामने नहीं आ सावन की जाने यह पकष्ण के क्ला सभाइए लेकिन आपके भी करते हैं लेकिन आपके दोस्त हैं आपको नहीं लगता अपको कमता है कि जंद किस connection की बिख़ मैं पर आपको इस बात का अंदाजा नहीं हो रहा है जैसिंग जी बिल्कुल अंदाजा है क्योंकि मैंने जीस पवन सिंग को देखा है उस पवन सिंग ने सेट पर किसी के पिता जी मर गए है रात और रात उटके उसने टिकेट करवा कर दिये उस बंदे को घर बेजा है एक लखनों में एक्सिडेंट हो गया था एक डिस्टिबूटर के उनके भाई के लिए वो मेरे साथ इंटरनेशनल एरपूट गए वहां पचास अजार रुपय जाल सगा तो सोने के नाथ मेने आज तब कोई मदद नहीं लिए यह मैं लिख के देता हूं लेकिन उन्होंने बहुत लोगों की मदद किया है अब अक्षरा जी का और पवन जी का जो विवाद है मैं फिर गए रहा हूं विवाद है निश्चित तोर पर होगा लेकिन पवन सिंग वीडिया के सामनी ना आने का करण उनका चल है उनके साथ जो लोगों ने चल किया है अभी एक मैंने वीडियो देखा जो डांस मास्टर राम देवन जी है मुझे लगता है कि राम देवन जी खाली बैटे हुए थे उनको इतने अच्छे अच्छे गाने देके हिट कर करके जब फिलिम उनको नहीं मिली तो आके वीडियो में विरोत कर रहे हैं विमल कुमार जी के देश परदेश पिच्चर उन्होंने की मुझे लगता है कि सबसे कम पैसे में की उनका विरोत कर रहे हैं एक बंदा है जिनकी पिता जी की जगा पावंसी फोड़ो लगाते थे को बैटके वहां विरोत करने पावंसी मीडिया के सामने एक्चुली इसलिए नहीं आ रहे है कि उसको विश्वास नहीं हो रहा है कि मैं जाओ कहां कौन मेरा कौन पर आया लेकिन सच कहने के लिए किसी अपने पराई की जुरूत होती है जैसिंग आपको ऐसा लगता है बिल्कुल होती है सच अगर उनको थोड़ा भी लगता है कि अच्छराजी के विवाद में सच्चाई है जो भी गलत है तो आप जाए पुलिस टेशन वहां पर हाजिर हो जाई कि IT की Act 66A, 67E, 509 IPC ये तीनो धाराएं लगी हुई है आपको पता है कि नहीं मुझे नहीं पता लेकिन ये तीनो धाराएं तब उनके उपर लागू होगी जब फेस्बुक को लेटर भेजा होगा पुलिस ने पुलिस से फेस्बुक का कन्फरमेशन आ जाएगा कि ये किसके थी जिन्होंने अक्षरा जी की बदनामी की है इसके बाद जाकर हो मामला पुलिस के बास आएगा और तब पुलिस उसको संबन बेजेगी और पूस्ताच के लिए उसके जो दसो कौन होगे उस एंगल से पूस्ताच करेगी जै जी सवादा ऐसा कि आपने लगता कि पहण सिंग गलत किया है या चैस के याए जात कने जात होनी चाहिए और फकिस पहले ही उनहें मीडिया के ट्राइल में पहले गी दोची थराय गया है मैं इंडेश्ट्री के ट्राइल में जो दोची धराय गया है उसके मैं बिल्कुल विश्वास नहीं करता क्योंकि कोई भी हो चाहे हो मीडिया का ही ट्राइल हो कि समाजी किसी भी विभाग का ट्राइल हो वहां तो हर अच्छे बुरे लोगों के साथ रहते ही रो मैं अक्छरा जी को गलत यह नहीं बोल रहा हो कि अक्छरा जी के साथ कोई आ रहा है नहीं आ रहा है अक्षरा जी पीड़ता है इस समय अक्षरा जी को पूरा दुख है और उनको यह अधिकार भी है कि एक इस्त्री होने के जाटेकर उनको उनके साथ दुर्वेवार हुआ है तो उसका लेकिन उसके लिए रास्ता है उसके लिए मैं यह कह दू कि नहीं नहीं जैय सिंग जिम्मे ये नहीं होते हैं विरोधात्मक्त भी उते हैं और मुझे लगता है कि जाधा बोलते हैं और अपने कम बोलता हो थाहिए मैंने कहा कि जैसा कि पीडित हैं उनको पूरा अधिकार है लेकिन दूसरी तरफ एक चीज और यह आती है निकर के कि क्या ताली एक हाग से बसती है इसका साब साब मतलब है कि अक्षराजी और पवन जी के जब अच्छे संबंद थे अच्छे रिलेशन थे उस समय पवन जी बार बार यह कहते थे वही मेरे फिल्म में कोई इर्वेन एक लेकिन मैंने उस आदमी को एगर आज अक्षराजी यह कह रही है कि पवन सिंग ने मुझे निकलवाया कंपनी से निकलवाया यहां से निकलवाया तो निश्चित तोर पर कहीं कुछ ना कुछ गड़ बढ़ है। होगा निश्चित। यह पावन सिंग को सामने आकर बोलना चाहिए। तलखी आजकल हमने सुरा कि आपके और कम दिश्ठे में भी है जिसके बाद आज अक्षरा सिंग के साथ आपकुछ करता और बाता बेटे में बाई भाई-भाई में ऐसा कुछ होता है तो मैं इसका मतलब आने कि अगर उसके गलत साबित होने के पहले मैं उसको पांसीब चड़ा दूऊ छी गलत साबित होगा निश्चित तरपर आप जैसा करें उनको जेल जाना है सब एंडिया इंड़्टिं में कुछ लोग हैं जो ट्रायल कर दोनों तरफ से जिस आफिक ही का काम कर रहे हैं लिश्चित तर पर उनसे दोनों लोगों को कुछ पुछ पाइडा दोनों तरफ नहीं आप तरह दोनों बात तक यह दोनों बात यह कहीं है कि अक्षरा जी पीड़ता है उनके अच्छे संब्द रहे हैं आज अकर बिगड़े हैं वह आरोप लगा रही है तो दिश्चित तोर पर पुलीस इसकी जाच कर रही है कल अगर हो सजा के अदिकारी होंगे तो उनको सजा होना चाहिए लेकिन पहले यह सारा मामूला तो साफ हो कि गलत कौन है उसके पहले मैं चलो बता दू तो इस में इंडेस्ट्री ट्राइल खतम हो जाती है अगर आप किसी दूसरे के विवाद में अपना परस्नल चीज घुसाएंगे यहां परविशे है अक्षरा जी और पवन जी का दोनों के इंटर्डेश्टल विवाद का तो मैंने एक चीज है कि अगर मैं अपनी पत्नी के साथ 20 साल रह रहा हूं और 498 का केस दर्ज होता है ठीक है तो उसमें आप कैसे आकर बोलोगे जैसे आपने अपनी पत्नी के साथ ग यह है कि अप्षरा जी जानभूश कर भी आरोप लगा रही है अपने पत्नी का उधार दिया उसका तो यहीं मतलब निकलता है कि इतने साल सब्कीक था तो तो आप लोगों ने लगता अप्षरा जी का वीडियो नहीं सुना है बिना सुने आ गया आप लोग अप्षरा जी से खुद यह कहा है कि मैंने पाउन जी के साथ रिलेशन्शिप में थी और बाकाइदा पाउन जी ने मेरे से लिखा के रखा हुआ था याक्षरा जी ने खुद कहा है तो रिलेशन में थी पचास पिच्चरे कर रही थी तो इसका मतलब कुछ संबंध होगे बिल्कुल दू इंड़स्टी में एक आदमी अगर यह बोल दें कि रूपी सिंग गलत थी मैं इंड़स्टी चोड़ दूगा आज के बाद कुछ सारे लोगों के पाईसे भी लटा दूगा जिसके एडवांस लिए हैं दो डारेक्टर मेरे बगल वैटें तीसरे अरवीची सामने करें सब क मैं जानता हूँ जैसिंग खिल्मों में आने से पहले पत्रकार हुआ करते थे बड़ा नामता जैसिंग का और उन्हें सारे कानूनी और रीगल पहलू पता है फिर भी आप जरा जैसिंग यह बताइए मुझे कि इतने सारे विवाद के बाद यह बवाल खत्म कैसे होगा किस गrutी मैंने का अक्षी य०्या को या calendar ब जो फ़ेंसिंग उनको गालियां दी गई है उनकता हो परिशान किया घ्र। सोचल मीडिया पर परेशान किया गया है तो उसी के लिए उन्होंने फाइयर किया है अब पुलिस वही चांच कर रही है कि फेस्बुक किसका था इमेल आइडी किसका था और मैं यह चला अगरो पावन सिंग का पेस्बुक ता तो निश्चित तोर पर पावन सिंग को सजा होन डिने कर रहा है कि लिए चली पॉण और नहीं करेंगे तो कित्रा नहीं करेंगे पुलीषय है अभी नहीं करेंगे जब आएंगे पूली स्टेशन में अपना बयान देने तब करेंगे कहां भाग रहे हो जस्वन जी रोसन जी से पूछिए बात करते हैं आप भी कई फिल्में बना चुके हैं पाउन जी के साथ में क्या नवह रहां उनके बारे मिज़र बते हैं सबसे पह लेकर और उनके साथ आज एक्टर भी मैं एक्टर भी हूं तो कई पिच्रे किया हूं तो आट नोपिच्टर का एक्स्पिरियेंस है मेरे साथ कभी कोई पॉण सिंग कोई प्रावलम नहीं हुआ है ना तो तरह तरह का मैं सुनता रहता हूं कभी मतलब डेट को लेके कभी ट कि चुछ च्छोटा एक टेकनिशियन या जो सपोर्टिंग आटिस्ट अश्चा लगा हूं रहता है और मैं खुद चुकि अक्टर हूं तो इतना मजा एक्टर को नहीं मैंने उनके साथ बहुत सारा एक्ट किया है मुझे कितना सपोर्ट किये हैं जब एक्टिंग करता हूं कुछ गल्ती होता है तो खुद सपोर्ट करते हैं कि ऐसा नहीं ऐसा करना चाहिए आप कि प्रिम सरकार राज में भी दोनों कि सरकार राज जो गाना था पातर शीतर शुटकी जाजिया वह गाना जो है पावन सिंग के ही कहने पर मतलब अक्षरा जी को उसमें रखा गया था और मैंने रखा उसमें लेकिन मेरा बहुत बुरान भो रहा उस समय जिस दिन ये गाना सूट था अर्विन चोबे जी उसके ड मच मच हो गया हो कुछ इन लोग का मच मच हुआ सेट पर मुझे इतनी दिक्यत होई मुझे छे घंटे में गाना कंप्लीट करना था लेकिन उस दिन वह गाना मेरा 20 घंटा लग गया था तो मैं यह कहना चाहता हूं कि मैं एक गाना जब करवाया मतलब इन दोनों लोग का औ और मेरा टार्गेट था कि मैं और कुछ करूंगा उस सिट में मेरे सीन बैलेंस से और एक ही लोकेशन एक ही जगां सूट करना था उसके बाद भी होगाना 20 घंटा लग गया करने में रामदेओं जी बार बार बोलते थे अक्षरा जी का एक्स्प्रेशन नहीं आ रहा है बि मेरे मन में मतलब उससमें यही आया कि यह जोड़ी भले ही इतनी हिट है लेकिन अगर इतना प्रब्लम होगा तो कौन टारेक्टर प्रोडूसर साथ मिले के काम करेंगा वहीं रामदेओं जी आरूप लगा रहे हैं जो इससमें अच्छरा की एक्सप्रेशन की बाद कर रहे कि बराबर एक्ट नहीं कर पा रहे हैं इंक्या कहना चाहिए मैं यही कहना चाहूंगा कि कोई भी मामला एक तरहा नहीं होना चाहिए अक्छरा जी एक्टरेश बहुत बढ़िया है उनका एक्सप्रेशन भी बहुत अच्छा है लेकिन कहने का मतलब दोनों लोग का अगर ज सुनने में आ रहा था तो होटल में आके उनने हंगामा में किया कभी गाले गलोज हुआ था अब सचाहिए हमारे अगर आप लोग वांटेट का भी बात जानते हैं मैं बोलना नहीं चाहिए चर्चा चुकि वांटेट में हुआ कि मतलब सरकार राज जो मैंने भी बताया मैं महिने पर हमने वांटेट चालो किया तो पवन जी ने उसके लिए मुझे बहुत दवा बनाया कि आप अक्सरा को रखिए हमारी हिट जोडी है और हम साथ में काम करेंगे तो पिस्चर हिट होगी तो हमने मतलब थुलके तो नहीं बोला मैंने बोला अब यह कैसे कहूं मैं कि मतलब मुझे जो दिख्यात हुई है आप दोनों लोग से खाली गाने में इतनी प्रावलम होई है तो मैं पूरी फिल्व कराऊंगा तो मैं क्या करूंगा तो मैं यह हाथ गोड़ जाके जोड़ू पैसे भी खर्श करो और जाके हाथ गोड़ जोड़ू आज मेरा मतलब इसमें बनाओंगा तो मेरी फिल्म हीट होगी मुझे तुम फिदेंस है जसुन जी आपने कहा कि जोड़ी से मुझे बड़ी तकलीफ हुई जो गाला छे गंटे में शूट करना चाहता था उसे बीस गंटे बाइस में लग गए उसके बाद आपने पॉन सिंग को नहीं है अब हीरो के साथ जरूरी नहीं कि उनकी जोड़ी हिट है और अगर उस जोड़ी से कुछ प्राबलम है तो आज जो डारेक्टर पूडूसर नहीं बोल रहे हैं तो मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि सब को कही न कहीं कुछ प्राबलम हुआ होगा एक सिनेमा दो सिनेमा कर तो रिपिट नहीं कि जोड़ी तो उसमें यह मतलब लेम लगाना मतलब कि मुझे निकलवा दिये तुमा मुझे मेरे रिसाब से मतलब ठीक नहीं है रहास होटल की बात अगर दिखी जाए ओक ती सचाही है जो गाली ग्रोज होटल में वहीं थी वहां पर आके इनों ने गा दिखाते हैं मतलब ओडियंस को पब्लिक को दिखाते हैं इतनी गालियां मिलती है कोई पवन जी का जो है फैन है तो अक्षरा को गाली देता है तो बताने में में वीटर लगता है सब लेकिन चुकि आप पूछ रहे हैं मैं वांटड पिस्चर की शूटिंग जो है बस्ती म सब्सक्राइब कर रहा था उसमें एक खल्लाएं के जैभाई भी थे और उसके डारेक्टर सुजित सिंग थे वहां पर मसूट कर रहा था इतिक रात में पर स्कॉल आया कि जो है महारानी होटल था उसमें मतलब बोले कि एक लड़की आई हुई है और पूरा यहां पर मतलब पावन सिंग को कौन जाके इतनी हिम्मत होगी कि मतलब होटल में जाके गाली देगा भाग के गया मैं तुरंट मैं डिरेक्टर सुजिस चिंग है हमारे दो लोग और थे वहां पर होटल में गये साथ में और होटल के नीचे ही पहुचा तो वही ड्रामा था उपर से तो आज कहने का मतलब मैं आप मेडिया वाई से कहना चाहता हूं यह दोनों लोग का जो भी रहा रिलेशन रहा क्या रहा से उसमें ड्रिंक करके गाली हो गलउचता नहीं अब सिस्वेसन यही था और मैं अकेला वहां था नहीं जब इतनी कहानी वहां भीड़ चुकी कि मैं मैं समझाया कि मामला सांथ हो जाए पावन जी को जो हो रहा है ना कि पावन जी जो है मतलब गाली देते हैं ठीक है जो भी जिनके सेट पे दिये हूं जहां भी लोग लपड़ा कियो मैं नहीं जानता लेकिन मेरे सेट पे जो हुआ था उस होटल में जब मैं पहुचा हूं तो वहां मैंने यहीं देखा कि मतलब यह नहीं जो है आबद्र कोई गाली नहीं निकल रहा था लेकिन उधर से निकल रहा था फिर मैं जब सिच्वेशन नहीं समाल पाया जैए भीया को फोन किया सामने है और उसके बाद में मेरे लिए बहुत अच्छी बात थी कि उनके प आप आजाएगे तो रात में ही वह आये उसके बाद में वहां का नजारा देखके अगर जो भी वहां हुआ तो आप तुद उनके पिता है उन्होंने स्थिती कंट्रोल कर लिया था ने तो उस दिन तो मेरा मतलब जो था लेकिन फिर भी मेरा चार-पांस दिन का जो नुक्स जानता तो जो भी जिस तरह का व्योवार था मैं नहीं जानता क्योंकि तुद उस तरह का कोई एक दिन मैं सरकार राज में सुटिंग दुबारा मैंने लिया नहीं तो वहां आने का कोई रिजन नहीं बनता था नहीं जो पूसा भीया आई है मतलब क्या ज़रूरत हमारे सेट पे जो हैं मेरा नुकसान हो रहा कौन भरके देगा तो उन्होंने का क आपने प्रवलम हुआ हूँ तो अब क्या कहा जाएगा वाउन जी मुझे मुझे मैं जादा याभी जो देख रहा हूं मैं सोच रहा हूं कि मतलब और डरेक्टर प्रोडूसर हैं सामने क्यों नहीं आ रहे हैं सबका जो प्रवलम हूआ होगा अपना बताएं भाई पावलम हुआ सराजी से क्या प्रवलम हुआ वह बात करो और दोनों लोग का क्या चलना था क्या नहीं सब राजनीत करने की क्या जरूत है इसमें सब लोग गाली देते हैं कोई मतलब नहीं है अधिक पूरा मामला आप साइबर क्राइम की तरफ मूव हुआ होगा क्योंकि मीडिया और वीडियो सब्सक्राइब करना जाते हैं उन लोगों से चाहिए राम देवन जो डांस मास्तर है या कुछ एक्ट्रेस के कल में देटिचा लोग नाम पड़े बहुत लोग इसमें कमेंट करने लगे हैं कोई अक्षरा को सही बता रहा है अक्षरा मर्बूस लड़की कोई सब्सक्राइब कोई सिंग इसमें हाला कि आरोप दोनों पर लगा जा रहे हैं एक रिक्वेश्ट क्या करना चाहेंगे कि यह मामला पुलिस की जांस तक रहने दें इसका ट्रायल बाहर कहीं ना करें आप बंदर भाई अब बंदर वही कि इस जांग अगर गरत सब्सक्राइब कोई तो परिश्मेंट जरूर मिलेगा यह मैं चल्यों तो कि यह यह एक और वहर मैं सेर करना चाहिए अगा आपने आपके मेरे कहने का मतलब कि जो यह विवाद चल रहा है मैंने जैसा कि बाई-दद शहार कि मैंने उन से कहा कि तालीएःकाथ से नहीं बस दी मैं ने यह कहा कि निश्छित आज अगर विवादित है तो यह उनका मन बर्ध है या मत बर्ध ये भी हो सकता है कि इंडस्टी है आज कई लोगों का युवाद होता है कल एक हो जाते हैं लेकिन अगर अक्षरा जी ने फाई एर किया है तो क्यों हम यह इंतिजार कर लें कि अक्षरा जी को सोशल मीडिया पर जाकर उनकी तोहिन की गई या चोबनी शब्द कहें गए उनको सजा के हगदार है क्योंकि किसी इंडस्टी की बहुत अच्ची अदागा रहा है उनका सोशल मीडिया पर जाकर जिस किसी ने भी चाहे पाउंचिंग हो चाहे जैसे यह जस्वन जी कोई भी हो अगर सोशल मीडिया पर उनके साथ अबत्र बेवार हुआ है वो अगर पवन सिंग के पेस्बुक से हुआ है पवन सिंग के मोबाई से हुआ है पवन सिंग के इमेल आईडी से हुआ है तो निश्चित और पर पवन सिंग उसके सजा के हगदार है और यह जल्द ही मालवनी पूली स्टेशन की जो साइबर सेल क्राइम जो इस मामले को देख रही है अपना भी पड़ देदेगी इसके बाद दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा कि साइबर जो फाइर हुआ है उसमें क्या है किसने किया हो सकता है कि पावन सिंग का इमेल आइडी वगरा से किसी पावन सिंगता है कि आए़ जो वगरा से उसके बाद दूद आएव जो साइबर जो कि रूली से उसके भीहा जाते हैं कि समेने को जो जो से किसी साइबर कैसे दूद थाष इस आएबर इसस्या है